मुद्दों को छोड़कर जातियों की बिसात बिछाने वाली मैनपुरी की धरती पर इस बार भी राजनीतिक दलों की चाल यही है। एक तरफ विरासत की लड़ाई है तो दूसरी तरफ बदलाव के वादे और इरादे। बात कहीं से भी शुरू हो, मुद्दों और जाति समीकरणों के रास्ते होकर सीधा आ जाती है विरासत और बदलाव की जंग पर। राजनीतिक गुणागणित की अगर हम बात करें तो समाजवादी पार्टी ने इस बार फिर dimple yadav पर अपना दांव लगाया है और उनके सामने विरासत बचाने की सबसे बड़ी लड़ाई है। तो दूसरी तरफ कभी उन्हीं के मंत्रिमंडल में सहयोगी रहे बीजेपी की तरफ से जयवीर सिंह मैदान में हैं, जो फिलहाल पर्यटन मंत्री हैं उत्तर प्रदेश की योगी सरकार में। बसपा की तरफ से शिवकुमार यादव पर दाव लगा है। अब देखना यह होगा कि चार जून को किसके पक्ष में नतीजे आते हैं, मगर उससे पहले जरा मैनपुरी की जनता का माहौल जान लेते हैं और क्या है यहाँ पर चुनावी मुद्दे, उस पर भी एक नजर डालते हैं। सरकार से खुश हो?
जी।
पूरा खुश हो?
बिल्कुल दिल से।
अच्छा, यहाँ तो समाजवादी पार्टी की सरकार है।
अब जो है वो तो है, लेकिन हम तो अपनी ही चलाएंगे, जो हमें फ़ायदा दे रहा है उसी वोट देंगे।
उत्तर प्रदेश में क्या बदलाव देखा? कुछ बदलता हुआ देखा उत्तर प्रदेश में?
हाँ हाँ लेटरिंग बनी, कॉलोनी मिली, और का हैं टोटी चालू है।
क्या बदला? और गांव में क्या देखा?
हमको गैस मिली है फ्री में जल से, और हमने अभी अपना ट्रीटमेंट कराया, ऑपरेशन, वो भी फ्री हुआ है आयुष्मान कार्ड से।
हम्म हम्म ऑपरेशन कैसे, क्या किस चीज़ का ऑपरेशन कराया?
पेट में गांठ थी।
अच्छा, आयुष्मान कार्ड से फ्री फ्री मिला।
हाँ जी, बिल्कुल फ्री।
हम्म और गैस?
गैस भी फ्री मिली।
लोकसभा चुनाव का माहौल है, लिहाजा हम मैनपुरी में इस वक्त मौजूद हैं और मैनपुरी के गांव में क्या चुनाव के मुद्दे हैं और क्या माहौल है यहाँ का, यहाँ के लोगों से ज़रा पूछते हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा गौरीश।
गौरीश, यहीं मैनपुरी के रहने वाले हो, यहीं के वोटर हो?
जी, यहीं के वोटर।
क्या माहौल लग रहा है इस बार चुनाव का?
माहौल इस बार पूरा भाजपा में है और जो पहले की सरकार यहाँ जो रही है दो हज़ार बारह से सत्रह तक, उसमें मतलब गुंडागर्दी की चरम सीमा पार हो गई, इसलिए उनसे उकता कर तब तो भाजपा सरकार आई है। और इस बार इतना अच्छा माहौल है, महिलाएं सारी खुश हैं। पहले तो यहीं आप किनारे सभी निकल के आए होंगे गांव के, कहीं पे राजनी हो जाती थी, लोगों की साइकिल जो जो निकलते थे उनसे उनके तमंचा लगा के और पैसे छीन लिए जाते थे, साइकिल मोटरसाइकिल छीन ली जाती थी। अब लगभग पाँच सात साल हो गई, तब से बहुत अच्छा माहौल है, लोग बहुत खुश हैं और योगी बाबा से बहुत ही प्रसन्न है। योगी बाबा ने जो कानून व्यवस्था बनाई है उससे बहुत लोग प्रभावित हैं और <clears throat> हर व्यक्ति मतलब इसी मुद्दे पे वोट दे रहा है, बोले कानून व्यवस्था बहुत अच्छी है महिला सुरक्षा के मामले में।
बहुत अच्छा माहौल है।
आप भी इसी मुद्दे पे वोट दोगे, कानून व्यवस्था और सुरक्षा के?
बिल्कुल बिल्कुल, कानून व्यवस्था जब है, बाकी शिक्षा रोजगार सब कुछ उपलब्ध करा रही सरकार। फिर पहले जो सरकारों में जो नौकरी भर्ती होती थी उसमें सीधा सीधा उनके यहाँ सैफई परिवार में जाती लिस्ट लेके आते थे, जो पाँच पाँच लाख सात सात लाख देते थे, उनकी यहाँ नौकरी लगती थी। इस बार मेरे गांव से दो लड़के भर्ती हुए हैं, एक पुलिस में एक मास्टर बना है, एक रुपया नहीं लगा। और एक जात से यादव है, एक है वो क्या नाम लोधी राजपूत, दोनों मतलब भर्ती हुए हैं और उनका एक भी रुपया नहीं लगा कहीं। वो बोले वो लोग बहुत खुश हैं, बोले अगर सफाई सरकार होती तो कभी नौकरी नहीं लगती, क्योंकि ना इतने पैसे कर पाते इकट्ठे, ना नौकरी लग पाती। और इस बार वो भर्ती हुए बेचारे, और उनका पूरा परिवार उनके मोहल्ले में सब लोग खुश हैं, सब लोग भाजपा को समर्थन कर रहे हैं, जो लोग पहले सपा को वोट देते रहे हैं। इस बार सब मतलब इस बार क्या पिछली बार विधानसभा में भी दिया था उन्होंने, उससे पहले ही नौकरी लगी थी उनकी। और अब की बार सब मोदी में योगी में है पूरा। यहाँ पे यहाँ पे जो माननीय मंत्री जी लड़ रहे हैं चुनाव, उनका बहुत अच्छा हिसाब किताब है और <clears throat> उन्होंने बहुत विकास भी कराया है। दो साल हुए हैं, दो साल मेरे गांव में भी बारात घर बनवाया उन्होंने, और उनकी भी जो कार्यशैली है बहुत अच्छी है, बहुत प्रभावित है। उन्होंने गुंडे माफिया सब वैसे ही बोलते हैं बुलडोजर बाबा के नाम से, अच्छे अच्छे गुंडे बिल्कुल थर थर कांप रहे हैं यहाँ पे। आपकी बात तो कहीं आप किसी से पूछ लो, पूरा माहौल योगी में है। योगी बाबा से बहुत ही प्रसन्न है लोग यहाँ पे।
अच्छा, किसके नाम पे वोट डालोगे, ठाकुर जयवीर सिंह, योगी या फिर मोदी?
नहीं नहीं, ठाकुर जयवीर सिंह के नाम पे भी डालेंगे और सबसे ज़्यादा प्रभावित योगी बाबा से हैं। मोदी तो हैं ही हैं, देश राष्ट्रीय मुद्दे पे मोदी भी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन यहाँ पे जो उत्तर प्रदेश में सबसे अच्छी व्यवस्था वो योगी बाबा के आने के बाद ही हुई है। और हम तो कह रहे हैं वो योगी बाबा प्रधानमंत्री भी बने अगली बार, तभी और अच्छा रहेगा माहौल, पूरा देश सुधर जाएगा। उत्तर प्रदेश की जगह पूरा देश में भी ऐसे ही सुरक्षित माहौल हो जाएगा, तो सब कुछ अच्छा ही होगा। फिर
मैनपुरी में तो बहुत अच्छा हो गया है बीजेपी आने के बाद। जिस रोड पे आप आए हो, बम्बा जो छोटी नहर बोलते हैं, तो आगे आप छः बजे के बाद अगर मार्केट करके कोई आता था, मजदूर गरीब तबका, उनके पैसे छीन लेते थे सपा समर्थक, और कुछ सुनवाई नहीं होती।
और थानों में एफ I R भी नहीं लिखी जाती तो उनके नाम से अगर जाओ तो आप बता दो फलाने सिंह हैं उनके, अगर सपा समर्थित हैं, एफ I R लिखी नहीं जाती थी।
थाने में एफ I R जैसे अगर उनके यहाँ जाओ,
थानों में आप पहुंच जाओ, नाम बता दो, आपको खुद ही बंद कर देंगे, खुद ही जेल में डाल देंगे, नहीं तो धमका के वैसे ही वापस कर देते थे। अब जाए आप, चाहे कोई भी चला जाए, आप अगर गलत करके जाएंगे तो आपके नाम भी अगर आप कुछ गलत करें एफ I R हो जाएगी तुरंत थाने में, चाहे कोई भी बना रहे। यहाँ पे भाजपा को भी मतलब जो कार्यकर्ता उनको भी छूट नहीं है बाबा जी के यहाँ से, ऐसा नहीं है कोई कुछ गलत करे, आप सही करो, कोई दिक्कत नहीं होगी कहीं भी।
और बगल में एक गांव है रठेरा, टोटल यादवों का गांव है।
आ रहे आ रहे अभी
अगर साइकिल ले गए तो बीच बीच बचाव करने के लिए बोला साइकिल जब दूंगा जब हजार रुपये और दे के जाओ, ये माहौल था।
दस दस मिनट में आ रहे हैं, बस दस से पंद्रह मिनट, ठीक है।
योगी बाबा आने के बाद सुरक्षा व्यवस्था इतनी अच्छी हो गई है कि बहन बिटिया, ही छोटे बच्चे से आप पूछ सकते हो, बिटिया से वो बता देगी कि हमें तो योगी बाबा ही अच्छे लगते हैं।
पुलिस भी निष्पक्ष कार्रवाई कर रही है। ये नहीं है कि अगर हम लोग किसी दूसरे पार्टी से जुड़े हैं तो हमारा, अगर हम गलत करेंगे तो हमारी भी हमारे ऊपर भी कार्रवाई होगी।
बाबू
रही विकास की बात, तो माननीय जयवीर सिंह जी ने बारात घर बनवाया हमारा, जो पहले वो था उसको वो बनवा दिया है जिला पंचायत कार्यालय सचिवालय, मिनी सचिवालय। अब बारात घर बनने से हमारी टेंट हाउस नहीं करना पड़ेगा हमें, गरीब की किसी बहन बिटिया की शादी होगी तो उसमें आराम से हो जाएगा। और माननीय जयवीर सिंह या उनके बेटे सुमित प्रताप जी, अतुल प्रताप जी हर शनिवार, इतवार, सोमवार को जन समस्याएं सुनते हैं सबकी। वहाँ सी ओ साहब, एस डी एम साहब, सी डी ओ सब बैठे रहते हैं। अगर कोई गरीब आदमी जाए एप्लीकेशन दी, तुरंत कार्रवाई होती है कि भाई इन्हें सबको, अगर जैसे आवास नहीं है तो भाई जो अभी तो वो ऑनलाइन से वो चल रही है तो सबका नंबर आएगा उसमें, बिल्कुल निष्पक्ष सब काम होता है। पहले तो वो थानेदार, आपने मैंने आपका कुछ छीन लिया तो मैं ही थानेदार के बगल में बैठा मिलूंगा, आपका कुछ नहीं, आपको ही बोला घर भगा देंगे, जेल में बंद कर देंगे, ऐसा होता था। इतनी दलाली चलते थे। और रही वाली बात, जो मैं आर्मी से हूँ, तो जब दूसरी सरकारें थीं तो अगर एक कारतूस गुम हो जाता था तो कोर्ट मार्शल की नौबत हो जाती थी। आजकल योगी जी ने, माननीय राजनाथ सिंह ने यह आदेश कर दिया, अगर पाकिस्तान से गोली चलती है तो तुम पचास चला दो, कोई पूछने वाला नहीं। और हम लोग आर्मी आर्मी वाले तो इतने खुश हैं, बन रहे हैं वन पेंशन वो मिल रही है, और अगर कोई शहीद हो जाए तो उसको एक करोड़ रुपए यूपी सरकार देगी।
राष्ट्रीय मुद्दे पे बहुत सफल सरकार है ये।
डिफेंस वाले तो अलग से देंगे, यूपी सरकार एक करोड़ रुपए दे रही है। उनके परिवार में अगर कोई नौकरी लायक है या पत्नी इस लायक है कि अगर वो नौक वो तो उसको उसमें कमीशन मिलेगा या जैसे पढ़ी लिखी वो मिलेगा। तो हम तो राष्ट्रीय मुद्दे पे भी और प्रदेश के मुद्दे पे भी और राम मंदिर जो बना है उससे हम लोग हम लोग कहाँ अयोध्या जा पाते सब। अब ये मान लीजिए बीजेपी सरकार में माननीय राष्ट्रपति जी कल गए हैं, लेकिन बाईस जनवरी के बाद हम लोग को पहले मौका मिला राम मंदिर जाने का। ऐसा कभी हमने सोचा था? पाँच सौ साल हो गए मुगल हमारे ऊपर शासन करते रहे और कितना कष्ट झेला श्री राम जी ने टेंट हाउस में। तो आजकल वहाँ देखो भव्य, अभी एक ही पल वो बना है, एक ही वो मन ऐसे हो जाता है कि राम में हो गया, वहां से आने का मन ही नहीं करता है, सच बताऊँ आप। इतना सुंदर माहौल, इतना वो। और ये योगी जी, मोदी जी, राजनाथ सिंह जी, माननीय अटल जी की जो दिली इच्छा थी कि हम ऐसे करें, वैसा ही हो रहा है। और मैं तो ये कहूँगा कि दो हज़ार सैंतालीस नहीं, एक मैंने कल एक पढ़ा था कि एक छोटा सा बच्चा कह रहा है इन जैसा कि ये मत कहो अब की बार मोदी सरकार, जब तक भारत रहे तब तक बीजेपी सरकार और योगी सरकार। और दो हज़ार उनतीस हम चाहेंगे दो हज़ार उनतीस में माननीय योगी जी प्रधानमंत्री बने।
बच्चे से भी पूछे अभी कौन मुख्यमंत्री है।
जब वो जैसे बीजेपी में वो सेवेंटी फाइव के बाद वो उनको संयोजक या मार्गदर्शक बना देते हैं। वैसे ही माननीय योगी जी अगर बनेंगे तो पाकिस्तान को भी हम राम का नाम लिख के शायद वहाँ भी झंडा लहरा दें।
चलवाएगा उसे वोट देंगे।
राम भक्तों पे जो गोलियां चलवाएगा, जो सरयू नदी में बहा दी हैं लाशों को, है इससे बढ़िया मौका क्या।
हम्म
भाजपा सरकार ने राम मंदिर बना दिया, वो हमारे आराध्य हैं, है हमारे आराध्य का वो लोग जो अपमान कर रहे हैं, है
अब मथुरा की बारी है।
हम्म
तो यो, योगी जी की, मोदी जी की सरकार में इतनी सारी योजनाएं हैं, कल्याणकारी योजनाएं हैं, सभी से सभी को लाभ मिल रहा है, हर वर्ग का वर्ग को लाभ मिल रहा है उससे।
हम्म हम्म
कोई जातिवादी पार्टी नहीं है। समाजवादी पार्टी तो जातिवादी पार्टी है, वो तो गुंडों की सरकार का चलाते हैं, जब भी दबंगई चलाते हैं अपनी।
अच्छा, छियानवे के बाद तो अभी तक सरकार बनी नहीं बीजेपी की लोकसभा में, इस बार क्या माहौल लग रहा है चुनाव का?
अरे इस सरकार इस बार तो बननी है, निश्चित बननी है, उसको कोई रोकने वाला।
हम्म
विपक्ष में कौन है, कौन है?
हम्म
कोई है प्रधानमंत्री का दावेदार जिनको बात करने की, कोई एक नाम बता दे जिनको बात करने की, जो अपना वो डिबेट में नहीं बोल पा रहे हैं, कोई ऐसा भाषण नहीं दे पा रहे, अन, अनर्गल बातें बना के बोलते हैं एक दूसरे को उल्टा सीधा है।
कोई एक नाम ढूंढ के बता दें।
ये प्रधानमंत्री लायक कहाँ है?
देश के प्रधानमंत्री के बारे में अभद्रता की बात करते हैं।
अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे छवि और खराब करेंगे अपनी जाके। मोदी ने कितना अंतर्राष्ट्रीय छवि, योगी का डंका पाकिस्तान से लेके अंतर्राष्ट्रीय सभी देशों में बज रहा है बुलडोजर बाबा के नाम से। गुंडे तो भाग गए हैं ना, या तो वो जेल में सड़ रहे हैं, या तो वो जिला छोड़ गए अपने, है, या तो वो मर गए चले गए।
राम राम सत्य हो गया।
अकूत संपत्ति इन लोगों ने कमा के रखी है दो नंबर से, शराब माफिया इनके उसमें है, काला धन इनके उन, उसमें सरकार में कोई कुछ पूछने वाला नहीं था। अब योगी बाबा ने समान कर दिया सबके लिए, चाहे वो किसी बिरादरी का हो, किसी कास्ट का हो, है चाहे वो जनरल हो, चाहे वो एस सी हो, चाहे बी सी हो, अगर गलत करोगे तो जाओगे अंदर।
सड़क वड़क पहले ये ऐसी थी या फिर अब ज्यादा अच्छी है?
अब अब तो सी सी रोड हर हर गली, चाहे पतली गली हो चाहे चौड़ी गली, हर गली गली आपको सी सी रोड हो जाए। पानी व्यवस्था सब फुल है, कोई दिक्कत ही ना है अब तो इस सरकार में। चाहे खेत में आप रात में घूमो एक बजे दो बजे, उन्हें आठ बजे के बाद तो खेत में निकल ही नहीं सकता आप। ऐसा समझो आप आठ बजे के बाद भीतर हो जाते हो आदमी, वो आज एक बजे दो बजे रात के चाहे कितने भी घूमो कोई दिक्कत नहीं। ये सरकार तो ऐसा समझ लो आदमी को सुरक्षित सरकार है, इससे बढ़िया कोई सरकार ही ना है।
मैनपुरी का चुनावी माहौल पता करने के लिए हम मैनपुरी के महाराणा प्रताप चौक पर मौजूद हैं और यहाँ की जनता से पूछते हैं कि वो इस बार किन मुद्दों पर वोट देंगे और इस बार समाजवादी पार्टी का पलड़ा कितना भारी है या फिर बीजेपी के लिए थोड़ी बहुत गुंजाइश बची है और इस बार बीजेपी बाजी मारने में विधानसभा चुनाव की तरह कामयाब हो जाती है। कुछ लोग हैं, उनसे बात करते हैं कि क्या है मुद्दे और किस किन मुद्दों को लेकर ये वोट देंगे और क्या है यहाँ का चुनावी माहौल।
क्या मुद्दे हैं? सड़क, बिजली, पानी, विकास,
सब मोदी मोदी योगी की सब then है, Then है सर।
मोदी योगी की देन है। यहाँ तो बोल रहे हैं Samajwadi पार्टी का पल्ला भारी रहता है।
कभी अब, अब की नहीं रहेगा।
चुनाव का तो यहाँ से तो मैं यहाँ तो, तो साइकिल है।
साइकिल, ये तो बोल रहे हैं बीजेपी का पल्ला भारी है।
बिल्कुल। भाई अपनी अपनी मर्जी है, जिसका जहाँ इच्छा हो उसका क्या है।
मतलब काम हुआ यहाँ पर, विकास हुआ कुछ?
विकास भी हुआ और बर्बाद भी हुआ।
चुनाव का माहौल क्या, ठाकुर जयवीर सिंह के पक्ष में माहौल लग रहा है मुझे तो पूरा पक्ष।
यहाँ स, यहाँ तो Samajwadi पार्टी का पल्ला भारी है ऐसा बोलते हैं dimple yadav का।
नहीं भारी है।
कुछ भारी नहीं यहाँ पे। जो हमारे सांसद थे dimple yadav जी, वो कभी क्षेत्र में नहीं जाते और जनता का सुख दुख भी नहीं जानती है। ये सैफई परिवार का राजनीति है, जो जनता को गुमराह करना ये सब गलत बात है।
जब इलेक्शन होता तब यहाँ आती है, यहाँ सुख
अब की बार जनता खुलेआम ठाकुर जयवीर सिंह के साथ है।
देखो, हमें ये कोई समस्या नहीं है, जो भी सरकार ने किया अच्छा किया है। हम और हम यही सोचते हैं कि देखो लेडीजें घर पे बैठी थी, उन लोगों ने कम कैसे भी करके उन्होंने समूह के माध्यम से लेडीजों को घर से बाहर निकाला है। और हम हमारा तो वोट मोदी को ही जाएगा,
मतलब सरकार ने अच्छा काम किया उससे खुश हो?
हम तो खुश हैं
मतलब यहाँ पर भी ठाकुर जयवीर सिंह के नाम पे वोट डालोगे या प्रधानमंत्री मोदी के नाम पे?
प्रधानमंत्री मोदी के नाम से, क्योंकि महिलाओं को उन्होंने जागरूक किया है। घर की महिलाएं कभी बाहर निकल के नहीं देखती थी, आज की महिलाएं देखो जाके ब्लॉक में और क्या वैसे सब में लेडीजें आगे हैं, जेंट्स पीछे हैं।
यानी कि वोट देने जाओगे आप?
हम वोट डाले जाए।
देखो माहौल क्या है, यहाँ पे हर तरह के व्यक्ति हैं, बीजेपी वाले भी और सपा वाले भी हैं। और रही बात वोट डालने की, तो हर व्यक्ति हर किसी के लिए सही नहीं हो सकता है, और ना सबके लिए अच्छा हो सकता ना बुरा। कुछ लोग बीजेपी वाले किसी के लिए अच्छे हैं, किसी के लिए ख़राब हैं, या सपा वाले किसी के लिए ख़राब है, किसी के लिए अच्छे हैं। तो जिसको जो सही लग रहा है वो उसे वोट डाल रहा है।